कार्य क्षेत्र में बड़ी उन्नति, धन और लाभ में वृद्धि। देव गुरु बृहस्पति को ब्रह्मांड की अत्यंत बड़ी आध्यात्मिक शक्ति कहा जाता है। स्वामी विवेकानंद जी कहते हैं, ब्रह्मांड की सभी शक्तियां हम में ही मौजूद होती है, लेकिन हम आंखों पर हाथ रखकर रोते हैं, अंधकार कितना है। नमस्कार, मैं astroguruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। ग्रह लगातार भ्रमण करते रहते हैं, गोचर द्वारा एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करते हैं। उनके शुभ अशुभ ऐसे दोनों प्रभाव मनुष्य पर पड़ते हैं, इसलिए ज्योतिषीय दृष्टिकोण से वह घटना महत्वपूर्ण मानी जाती है। इसीलिए हम सदैव ग्रहों के राशि परिवर्तन का विश्लेषण करते हैं। उस अनुसार आने वाले 1 मई 2024 के दिन अत्यंत बड़ी घटना होने वाली है। उस दिन देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन करने वाले हैं। गुरुदेव प्राकृतिक शुभ ग्रह होने के कारण उनके राशि परिवर्तन का विशेष महत्व रहता है। मनुष्य जीवन पर उसका बड़ा प्रभाव पड़ता है, इसलिए राशि के अनुसार हम उन प्रभावों का विश्लेषण करते हैं। उसमें आज हम मेष राशि पर क्या प्रभाव होगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। साथ ही इस समय काल में किए जाने वाले विशेष उपाय भी मैं आपको बताने वाली हूँ, इसीलिए आज के भाग को अंत तक न देखना न भूलें। इस गुरु परिवर्तन के प्रभाव को समझने से पहले गुरु ग्रह और उनके कारकत्वों को समझना अत्यंत आवश्यक है। सच कहा जाए तो मनुष्य जीवन में जीव कारक गुरु का स्थान अत्यंत बड़ा है। मनुष्य जीवन की शुरुआत जहाँ से होती है वहीं से गुरु ग्रह का कार्य शुरू होता है। अर्थात मनुष्य के जन्म से लेकर अंत तक गुरु ग्रह का कार्य महत्वपूर्ण होता है। जब हम प्रत्यक्ष कुंडलियों का अध्ययन करते हैं तो कई चीज़ें ध्यान में आती है। गुरु ग्रह जन्म का, शिक्षा का, विवाह का, अर्थार्जन का और मोक्ष का कारक ग्रह माना जाता है। संक्षेप में कहा जाए तो मनुष्य जीवन के सभी महत्वपूर्ण विभाग गुरु ग्रह के कारकत्व में आते हैं। प्राकृतिक कुंडली का विचार करें तो भाग्य स्थान का स्वामित्व गुरुदेव के पास है। भाग्य, धर्म, लंबी यात्रा, इन विषयों को हम कुंडली के भाग्य स्थान से देखते हैं। गुरुदेव की धनु राशि प्राकृतिक कुंडली के नवम स्थान में अर्थात भाग्य स्थान में आती है, इसीलिए इस स्थान का स्वामित्व गुरुदेव के पास है।
धर्म के जीवन व्यतीत करें, मोक्ष की ओर जाए, ऐसा वे हमें सूचित करते हैं। क्योंकि मोक्ष का स्थान अर्थात कुंडली के व्यय स्थान का स्वामित्व भी उन्हीं के पास है। प्राकृतिक कुंडली का नवम स्थान अर्थात भाग्य स्थान और द्वादश स्थान अर्थात व्यय स्थान, इन दोनों स्थानों का स्वामित्व गुरुदेव के पास है। क्योंकि नवम स्थान में आने वाली धनु राशि और व्यय स्थान में आने वाली मीन राशि, यह दोनों गुरुदेव की राशियां हैं। तो गुरुदेव प्राकृतिक कुंडली के चतुर्थ स्थान में अर्थात कर्क राशि में उच्च अवस्था को प्राप्त होते हैं। कर्क राशि मातृत्व को दर्शाती है। कुंडली के चतुर्थ स्थान से हम सुख, समाधान, शांति इन सभी विषयों को देखते हैं, इसीलिए उसे सुख स्थान कहा जाता है। मनुष्य अपने जीवन में जो कुछ भागदौड़ करता है, जो कार्य करता है, उस हर एक चीज़ के पीछे सुप्त इच्छा होती है कि मैं सुख शांति से जीवन व्यतीत करूं। पैसों के पीछे भागते हुए, पढ़ाई करते हुए, कर्तृत्व करते हुए, विवाह करते हुए मनुष्य के मन में एक सुप्त इच्छा होती है, इसके बाद मेरा जीवन संपन्न हो, मैं सुख शांति प्रसन्नता से जीवन व्यतीत कर सकूं। कुंडली में ऐसा सुख स्थान प्रकृति ही आपको जन्म के साथ भेजती है। उस स्थान में गुरुदेव उच्च अवस्था प्राप्त करते हैं, क्योंकि आप सुख शांति से रहे, प्रसन्नता से रहे, यह गुरुदेव की इच्छा है। अग्नि तत्व की राशियाँ अर्थात मेष, सिंह और धनु, इन राशियों की दृष्टि से विचार करें तो पिछले समय काल में गुरुदेव की यात्रा मेष राशि से शुरू थी। उनकी यह यात्रा इन तीनों राशियों के लिए सकारात्मक थी, क्योंकि गुरुदेव द्वारा उनकी कुंडली में धर्म त्रिकोण पूर्ण हुआ था, जो अत्यंत शुभ योग माना जाता है, जिस कारण इन तीनों राशियों को शुभ परिणाम प्राप्त हुए। एक और धर्म त्रिकोण पूर्ण करते समय संतति सुख, विवाह के योग, उच्च शिक्षा के योग, ऐसे कई शुभ फल उनसे आपको प्राप्त हुए। अब गुरुदेव जब वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे तब वे कुंडली में अर्थ त्रिकोण पूर्ण करेंगे। अर्थ त्रिकोण पूर्ण होने के कारण नौकरी लगने के योग, व्यवसाय वृद्धि के योग, अर्थ प्राप्ति के योग, धन में वृद्धि होने के योग भी निर्माण होने वाले हैं। अब हम इस गुरु परिवर्तन के प्रभाव को राशि के अनुसार विश्लेषण करेंगे। उसमें आज हम मेष राशि पर होने वाले प्रभावों को समझने वाले हैं।
मेष राशि की दृष्टि से विचार करें तो गुरुदेव अब तक आपकी राशि में विराजमान थे। 1 मई 2024 को वे वृषभ राशि अर्थात आपके धन स्थान में प्रवेश करेंगे। महत्वपूर्ण बात है कि वहाँ से वे आपके लिए अर्थ त्रिकोण पूर्ण करेंगे। 1 मई को वृषभ राशि में प्रवेश करने वाले गुरुदेव शीघ्र ही 6 मई को अस्त होंगे। उसके बाद 1 जून को उनका उदय होगा। 12 जून को वे रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। जैसा आपको पता होगा कि रोहिणी चंद्रमा का नक्षत्र है, जिस कारण वहाँ से गुरुदेव के शुभ फलों में वृद्धि होगी। उसके बाद 9 अक्टूबर को वे वक्री होने और पुनश्च 4 फरवरी 2025 को मार्गी होंगे। लगभग 12-13 वर्षों के बाद गुरुदेव अब वृषभ राशि में प्रवेश करने वाले हैं। आपके धन स्थान में अर्थात अर्थ त्रिकोण के स्थान में उनका प्रवेश होने वाला है, जिस कारण स्वाभाविक रूप से आपकी कुंडली का अर्थ त्रिकोण पूर्ण होगा। इसीलिए यह गुरु परिवर्तन आपके राशि के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। गुरुदेव कुंडली के जिस स्थान में आते हैं वह स्थान महत्वपूर्ण होता है, साथ ही उनकी दृष्टि भी महत्वपूर्ण मानी जाती है। वास्तव में उनकी दृष्टि को अमृत दृष्टि कहा जाता है। परिणाम स्वरूप उनके दृष्टि से शुभ परिणाम प्राप्त होते हैं। मेष राशि के लिए गुरुदेव भाग्येश अर्थात धर्म स्थान और व्यय स्थान के अधिपति है, जिस कारण मेष राशि के लिए भाग्य, धर्म, लंबी यात्रा इन सभी विषयों को गुरुदेव देखते हैं। वे अब आपके धन स्थान में प्रवेश करने वाले हैं, जिस कारण धन में वृद्धि होना यह सबसे बड़ा विभाग सामने आएगा। विदेश में या घर से दूर नौकरी के योग निर्माण होना, भाग्य में वृद्धि होना, यात्रा के कई योग निर्माण होना, यह विभाग भी दिखाई देता है। जैसा मैंने पहले कहा कि गुरुदेव के स्थान के साथ उनकी दृष्टि महत्वपूर्ण मानी जाती है। धन स्थान से गुरुदेव की पंचम दृष्टि आपके षष्ठ स्थान पर है, जहाँ केतु विराजमान है। अर्थात गत काल में आपको नौकरी में अस्थैर्य का सामना करना पड़ा, उस स्थिति में अब बदलाव होगा और आपको नौकरी में स्थैर्य प्राप्त होगा, सुरक्षितता प्राप्त होगी और पात्र जातकों को प्रमोशन के अवसर भी मिलेंगे। नौकरी में आप सबसे आगे रहेंगे, जिसे हम अत्यंत शुभ परिणाम कह सकते हैं। साथ ही कर्ज की आवश्यकता हो तो वह भी आपको प्राप्त होगा। शत्रुओं पर आप विजय प्राप्त करने वाले हैं। संक्षेप में गुरुदेव की इस दृष्टि से आपको शुभ परिणाम प्राप्त होंगे।
गुरुदेव की सप्तम दृष्टि आपके अष्टम स्थान पर होगी। कुंडली के अष्टम स्थान से बाधा, परेशानी, संघर्ष, अप्रत्याशित रूप से प्राप्त होने वाला धन लाभ, इंश्योरेंस, इन चीज़ों को देखा जाता है। ऐसे स्थान पर पड़ने वाली गुरुदेव की शुभ दृष्टि के कारण इंश्योरेंस से लाभ या आपको पारिवारिक प्रॉपर्टी मिलने वाली हो तो उसमें भी लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि ऐसे काल में जो प्रॉपर्टी मिलती है वह लाभकारी होती है, उससे आपको उन्नति के अवसर मिलते हैं। उसके बाद गुरुदेव की नवम दृष्टि आपके दशम स्थान पर होगी। कुंडली के दशम स्थान को कर्म स्थान कहते हैं। गुरु की दृष्टि एक ओर नौकरी में उन्नति दर्शाती है तो दूसरी ओर व्यवसाय में लाभ दर्शाती है, अर्थ प्राप्ति के योग दिखाती है, व्यवसाय में नवीनता दिखाती है। आप शिक्षा से संबंधित किसी व्यवसाय में हो तो यह काल महत्वपूर्ण रहेगा। इस काल की एक और विशेषता है, आपके धन स्थान में गुरुदेव और लाभ स्थान में शनिदेव विराजमान है। गुरु और शनि जैसे दो बड़े ग्रह जो दीर्घकालीन प्रभाव करते हैं, लाभ स्थान में शनिदेव और धन स्थान में गुरुदेव, इस दृष्टि से विचार करें तो अर्थ प्राप्ति के कई योग निर्माण होना, आर्थिक दृष्टि से संपन्नता आना, इन सभी दृष्टियों से यह काल आपके लिए लाभकारी रहेगा। इसीलिए मेष राशि के दृष्टि से यह काल उन्नति का है, ऐसा हम कह सकते हैं। धन स्थान में प्रवेश करने वाले गुरुदेव आपको परिवार में वृद्धि करेंगे। आपको अगर लेखन कला आती हो तो इस काल में आप कुछ अच्छा लिख सकते हैं। विशेष बात है कि उस लेखन कला से आपको आर्थिक लाभ प्राप्त हो सकता है। कुल मिलाकर मेष राशि के लिए यह गुरु परिवर्तन अत्यंत शुभ एवं लाभकारी रहेगा, ऐसा हम कह सकते हैं। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में कई छोटे-छोटे सीधे सरल उपाय बताए गए हैं जो कोई भी सरलता से कर सकता है। उसके लिए कुछ विशेष करने की आवश्यकता नहीं होती है। उपाय भले ही छोटे हो लेकिन उनका परिणाम बड़ा होता है। शर्त केवल इतनी कि उपाय को पूर्ण श्रद्धा से करें। उस अनुसार मेष राशि की दृष्टि से उपायों का विचार करें तो आपने गुरुवार का व्रत करना चाहिए। जो लोग गुरुवार का व्रत करते हैं उन्हें बुद्धि प्राप्त होती है, विवाह में होने वाला विलंब दूर होता है, धन स्थिर होकर सफलता बढ़ती है। इसलिए यह उपाय अवश्य करें, उसके शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार गुरुदेव का यह राशि परिवर्तन मेष से लेकर मीन राशि तक हर राशि के लिए कैसा रहेगा, यह समझने के लिए हमने बारह वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं।
वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें। कमेंट बॉक्स में जय ज्योतिष लिखना ना भूलें। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।